बैंबू प्रॉंस एक गौ में मन्नू नाम का व्यक्ति रहता था जो तालाब में प्रॉंस को पाल कर उनका व्यापार करता था उसके पास जो एक छोटा सा तालाब था उसमें वो प्रॉंस को पालता था और उन्हें बेचकर जो पैसे मिलते थे उससे अपने परिवार चलाता था उसकी पत्नी थी रम्या और बेटा था नानी मुन्ना नाम का दलाल मनु से प्रॉंस खरीदता था मुन्ना कोई न कोई बहाना बना कर मनु से कम पैसों में ही प्रॉंस खरीदता था इसी वज़े से मनु को ज्यादा लाब नहीं मिलता था एक दिन मनु की पत्नी रम्या मनु से सुनो जी इस बार जब मुन्ना प्रॉंस खरीदने आएगा तो आप उससे कहिए पुराने दाम में नहीं ने दाम में खरीदना होगा वो जो पैसे देता है उससे अपना घर का गुजारा नहीं होता बेटे का स्कूल का फीज भी नहीं बरा हमने घर का कच्चा चलाना भी मुश्किल हो रहा है अब हम और किसी को बेचना चाहे तो ये मुन्ना गुंडा गिरी पे उतर आया है और किसी और को बेचने भी नहीं देता सुनो जी इस बार अगर प्रॉंस कम दाम में बेचा तो ठीक नहीं होगा के देती हूँ तब मनू क्या करूं रम्या मैं और कोई धंदा करना जानता नहीं चलो ये ताला बेच कर अगर हम शहर जाना चाहें तो मेरे पिता जी ने मरते वक्त मुझसे ये वादा लिया था कि मैं ये गाउन छोड़ कर कभी ना जाओ जैसा तुमने कहा इस बार मैं मुन्ना को रेट बढ़ाने के लिए कहता हूँ परसो मैंने बाजार में देखा था हमसे जो प्रॉंस खरीता है वो दुगने दाम में वहाँ बेचता है वो मुन्ना खूब पैसे कमा रहा है जी इस बार अगर आप जिचक कर कम दाम में उससे बेचेंगे तो मैं अपने माई के चली जाओंगी के देती हूँ तब मन्नु अरे भागवान इतनी बार बोलने की कोई ज़रोत नहीं है मैं समझ गया हूँ कुछ दिनों बाद मुन्ना मन्नु के पास प्रॉंस खरीदने आया मुन्ना मन्नु से अरे क्या भाई मन्नु इस बार लगता है तुमारे प्रॉंस एकडम सुक्ड़े हो गया है मुझे शک है कि ज़्यादा देर पाणी में रहने के कारण इन्हें ख्लू हो गया है तब मन्नु क्या बात कर रहे हैं सर अरे जब से पैदा होते हैं, मरने तक ये प्रॉंस पादी में ही रहते हैं, तो इन्हें कहां से सर्दी जुकाम हो जाएगा, प्रॉंस तो एकदम बढ़िया हैं सर, मुन्ना अरे भाई मैं पिछले 20 साल से ये धन्दा कर रहा हूँ, तो क्या मैं नहीं जानता कि प्रॉंस को कैसी बीमारी हुई है, देखो भईया, इस बार भी प्रॉंस पिछले बार की तरह कम दाम में ही बिखेंगे, इसके तुम ही ठीक ठीक दाम लगा दो, तब मुन्ना, नहीं नही मनु, अरे ये सब रहने दीजिये सर, मैं कम दामे नहीं बेचने वाला, बस, ये फाइनल है सर, मुन्ना, अच्छा, अब मुझे ना बेच कर, तुम किसे बेचते हो, मैं भी देखता हूँ, कहकर वहां से गुसे में चला गया, इस तरह मनु ने बहुत सारे लोगों को मनु, मुन्ना से पंगा ले लिया, तुम तो उसके बारे में जानते हो ना, अब कोई भी उसकी बात डाल कर, तुम्हारे पास प्रॉंस तो खरीदने से रहे, मनु घर आकर, बहुत दुखी हुआ, रमिया मनु को देख कर, ये क्या जी, आप यू निराश होकर बैटेंगे, तो के से चिलेगा, ठीक है, चिलिए, हम ये ताला बेचकर, गाव चोड़कर कही और चिले जाते हैं, और कोई और दंदा कर लेते हैं, बनु, और क्या करूं भागवान, मैं इसके अलावा और कोई काम तो जानता नहीं, यू कही रहा था, कि तभी उसे कोई अच्छी सी सु अब आदी रात को प्रॉंस वे कोन पका रहा होगा, तभी उन्हें उनके तालाब के पास आवाज सुनाई दी, रम्या और मनु दोनों वहां पहुँचे, वहां एक चोर मनु के तालाब में से प्रॉंस निकाल कर उसे पास ही पड़े बांस में डाल कर पका रहा था, मनु न धीरे से जाकर उस चोर को पकड़ लिया, रम्या, चोर, चोर, अरे कोई आकर पकड़ो इसे, चोर, चोर, कहकर चिलाने लगी, तब वो चोर, अरे बेहन जी, किसे को ना बुलाओ, पहले ही शरीर में बहुत दर्द हो रहा है, तब मनु उस चोर से, ए, मनु तुम, इतनी दे अरे यहां चलाया, बस अभी अभी पका रहा था साब, तब मनु अच्छा, तुम चोरी में ने ने हो, वरना यहीं चुरा कर तुम यहीं पकाते, हैं, हैं, ठीक है, ठीक है, मैं समझ गया कि तुम्हारे पास कोई काम नहीं है, मैं तुम्हें काम दूँगा, लेकिन ध्यान स मन लगा कर काम करना, तब रम्या ने बैंबू प्रॉंस का स्वाद चक्कर देखा, रम्या, अरे वा, ये तो बहुत स्वादिस्थ है जी, ऐसा स्वाद तो मैंने किसी होटल में भी नहीं देखा, ये गजा कमाल रसोया है, तब ही मनु, अरे वा, आइडिया, कह कर चिलाया, रम्या, कहीं सा आइडिया, मनु, मैं बोलूँगा नहीं, करके दिखाओंगा, अगले दिन वो गौँ के बाजार में कोईले का चूला जला कर उसमें बैंबू प्रॉंस को पका कर बेशने लगा, गजा इसमें मनु की मदद करने लगा, क्योंकि उनके बैंबू प्रॉंस बहुत स्वाजिश्च थे, लोग लैन लगा कर वाँ खरीद कर खाने लगे, कुछी दिनों में मनु के बैंबू प्रॉंस बहुत मशूर हो गे, इस तरह मनु जो प्रॉंस खुद पालता था, उन्हें खुदी पका कर लोगों को खिला कर पैसे कमाने लगा, इसकी खबर मिलते ही, उन्हें दो गुंडों को लेकर मनु के पास पहुंचा, तब गजा ने उन दोनों गुंडों को पटक पटक के मारा, वो वहां से भाग गया, तब गजा मनु से, सब इसे पहले मैं कुष्टी पहलवान था, ऐसा कहा, सब जो से हसने लगे,